नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं हूं Dr Devendra Dhawan. आज के समय हम जो मोबाइल यूज़ कर रहे हैं वो 4G technology वाले मोबाइल हैं और 4G पर ही हम Voice call की सुविधा भी लेते हैं, इंटरनेट की सुविधा भी लेते हैं। इसके साथ जो है 2G mobile भी यूज़ हो रहा है। भविष्य में जल्दी ही हम 5G technology वाले मोबाइल भी यूज़ करने लगेंगे, या मैं कहूँ कि मोबाइल की जो पांचवी पीढ़ी है वो 2021 में ही भारत में जो है कॉमर्शियली चालू हो जाएगी। विश्व के अनेक देशों में जैसे साउथ कोरिया, चाइना, अमेरिका, बहुत सारे देशों में तो 5G mobile start भी हो चुका है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मोबाइल की जो डिफरेंट जनरेशन्स हैं, विभिन्न पीढ़ियां हैं, वो कौन सी हैं, क्या-क्या उनके फीचर थे और मोबाइल की यात्रा जो स्टार्ट हुई है वो किस तरीके से आज के स्वरूप में पहुंची है। तो 1G, 2G, 3G, 4G, इन्हें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो मोबाइल की टेक्नोलॉजी स्टार्ट हुई थी उसे 1G कहा गया, पहली पीढ़ी के मोबाइल उन्हें कहा गया। पहली पीढ़ी के जो मोबाइल थे 1979 में जापान में सबसे पहले स्टार्ट हुए थे और बाद में विश्व के बाकी देशों में आए थे। उस समय पर तो ये बहुत बड़ी क्रांति के जैसे था कि बिना तार वाले जो है मोबाइल यूज हो रहे हैं, क्योंकि उससे पहले जो है सिर्फ तार वाले फोन हुआ करते थे, तो एक क्रांति के जैसा वो था। हालांकि उस समय पर जो मोबाइल टेक्नोलॉजी जो स्टार्ट हुई थी 1G वाली, इसमें सिर्फ Voice call हो सकती थी, सिर्फ आवाज़ जो है वो आ जा सकती थी। आज तो हम देखते हैं कि इंटरनेट भी है, SMS भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन पहले सिर्फ Voice call थी और एना ANALOG signal पर ये बेस्ड थी टेक्नोलॉजी। देखो ANALOG signal कैसा होता है, सबसे सरल भाषा में समझाने के लिए यदि मैं बताऊं, जैसे कि हमारा घर पे पहले टीवी होता था एंटीना वाला, हमारी छत पर एंटीना लगता था और उससे D D one, D D two या डी डी न्यूज ये वाले चैनल उससे आते थे। तो ANALOG signal में क्या होता है कि सिग्नल जो है बहुत अच्छा भी आ सकता है, खराब भी आ सकता है। आप देखते हो कि चैनल में बीच में बहुत सारे डॉट डॉट बिंदी बिंदी हमको दिखाई देते थे। तो ANALOG signal जो होता है वो अच्छा, खराब, बहुत खराब, कम खराब, अनेक तरीके का सिग्नल आ सकता है। आजकल जो DIGITAL signal यूज होते हैं, DIGITAL signal में दो ही कंडीशन होती है, सिग्नल आएगा तो पूरा आएगा, अच्छा आएगा, जिसको हम ऑन कंडीशन कहते हैं, सिग्नल नहीं आएगा तो बिल्कुल नहीं आएगा, बीच की कोई कंडीशन नहीं होती है। तो पहले जो था ANALOG signal यूज होता था, लेकिन उसमें क्वालिटी अच्छी नहीं आती थी, आवाज में बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस होते थे। उस ANALOG signal को यदि हम उसको डिजिटली नापने की कोशिश करें तो 2.4 केबी की जो होती थी उसकी स्पीड होगी डाटा की। पुअर वॉइस क्वालिटी होती थी, आवाज ठीक नहीं आती थी, लेकिन फिर भी वो एक बहुत बड़ी क्रांति थी। पुराने समय में आपको याद होगा बचपन में बच्चे जो हैं माचिस से जो है फोन बनाया करते थे, दो माचिस की डिब्बी लेते हैं, बीच में एक धागा बांधते हैं और उससे बात करने की कोशिश होती थी। तो आप देखोगे 1979 मतलब 1980 के दशक जब स्टार्ट हो रहा है, उसके बाद जब ये क्रांति आई है बगैर तार वाला फोन, तो एक बहुत बड़ा रिवोल्यूशन था उस समय के अनुसार। तो काफी बड़े ये मोबाइल के जो ये सेट है ये होते थे, इनकी बैटरी भी काफी बड़ी होती थी, लेकिन बहुत जल्दी जो डिस्चार्ज हो जाती थी बैटरी, क्योंकि ये जो नेटवर्क था ये बहुत ज्यादा एनर्जी कंज्यूम करता था, एनर्जी काफी ज्यादा खर्च होती थी। इंडिया में कोई 1G mobile technology नहीं आई, क्योंकि इंडिया में डायरेक्टली ही इंडिया ने स्किप कर दिया 2G की तरफ, मतलब कि 1G India में नहीं आया। इंडिया में डायरेक्टली जो मोबाइल टेक्नोलॉजी जो स्टार्ट हुई थी वो 2G mobile technology थी जो इंडिया में आई।
तो इसके बाद जब 1G है, 1G के बाद जो मोबाइल टेक्नोलॉजी का विकास हुआ वो टेक्नोलॉजी थी 2G, सेकंड जनरेशन, दूसरी पीढ़ी की मोबाइल। अब ये जो मोबाइल स्टार्ट हुए हैं, ये जो टेक्नोलॉजी स्टार्ट हुई है उन्नीस सौ इक्यानवे में फिनलैंड से ये जो है ये टेक्निक स्टार्ट हुई है 2G। ये बहुत सारे तरह तरह के जो है हैंडसेट्स दिख रहे हैं हमको, और हम में से ज़्यादातर लोगों ने जरूर इन हैंडसेट्स को पहले यूज़ किया होगा। और ये जो टेक्नोलॉजी थी अब डिजिटल सिस्टम पर आ गई थी। ANALOG SIGNAL जो कि खराब सिग्नल होते हैं, उनकी क्वालिटी कम होती है, पुअर होती है, अब ये डिजिटल पे कन्वर्ट हो चुके हैं। 2G में क्या हुआ कि Voice call के साथ अब SMS स्टार्ट हुआ। पहले देखो सिर्फ Voice call थी, सिर्फ बात कर सकते थे, हालांकि वो भी बहुत बड़ी बात थी उस समय पर। लेकिन जब 2G स्टार्ट हुआ 1991 में, अब SMS स्टार्ट हुआ। अब लोग जो है SMS भी करने लगे। हालांकि SMS जो है बहुत महंगे हुआ करते थे और, और जो है हमारे इंडिया में एक दौर आप सबने, हम सबने देखा है, एक रुपये का एक SMS हुआ करता था। स्टार्टिंग में और भी ज़्यादा महंगे SMS हुआ करते थे, पाँच रुपये का एक SMS, इस टाइप के रेट भी हुआ करते थे। SMS का दौर जो है 2G से स्टार्ट हुआ। इसी 2G में आगे तो थोड़ा विकास हुआ, फिर 2.5G आया, 2.75G आया, तो 2G में ही जो है SMS के बाद MMS भी आया, मल्टीमीडिया मैसेजिंग सर्विस। तो मल्टीमीडिया मैसेज में क्या होता था, कोई छोटा सा जो है यहाँ पर जो वीडियो की क्लिप हो सकती है या इमेज को जो है वो फॉरवर्ड किया जा सकता है। और इस 2G में ही इंटरनेट स्टार्ट हुआ, जिसको कहा गया GPRS। हालांकि ये जो 2G का जो इंटरनेट है इसकी स्पीड काफी कम थी, 64 kbps, तो 64 kbps की इसकी स्पीड हुआ करती थी। इंडिया में जो 2G है वो 1800 और 900 मेगाहर्ट्ज पर काम करता है। देखो ये जो फ्रीक्वेंसी है, आप यदि देखो एफएम रेडियो को यदि हम देखते हैं तो एफएम रेडियो में आपको 90 मेगाहर्ट्ज, 91, जो आप डिफरेंट जो है आप देखते हो चैनल्स होते हैं 94.3, तो वो मेगाहर्ट्ज होता है। हर जो टेक्निक है, जैसे एफएम की एक रेंज है 90 टू 110 एक रेंज है, तो ये जो टेक्निक्स है इनकी अपनी अपनी फ्रीक्वेंसी होती है। तो इंडिया में जो 2G मोबाइल जो हम, हमारे काम हो रहा है वो 1800 और 900 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर जो बैंड है उनमें काम इसका होता है। इंडिया में सबसे पहले जो मोबाइल आया था वो 2G ही था 1995 में, उन्नीस सौ पचानवे में इंडिया में 2G स्टार्ट हुआ था। और उस समय पर जो हमारे कोलकाता के जो चीफ मिनिस्टर थे ज्योति बसु, उन्होंने दिल्ली में जो टेलीकॉम मिनिस्टर है उनको कॉल किया था सबसे पहले। तो 1995 में इंडिया में जो है 2G आया। तो Voice call, SMS, उसके बाद MMS, इंटरनेट, ये सब 2G से ही स्टार्ट हुए। पहले स्टार्टिंग में जो है बहुत सिंपल हेडसेट हैंडसेट हुआ करते थे, बाद में जो है थोड़े से और जो है ये वीडियो वाले जो हैंडसेट ये भी आने लगे। इंडिया में मोदी टेल्स्ट्रा जो कंपनी थी इसने जो है सबसे पहले हमारे यहाँ इंटरनेट इसको जो है 2G मोबाइल को स्टार्ट किया था। अब ये जो 2G है वो चलता रहा और 2G की उपयोगिता आज भी है। आज भी जो है हमारे रूरल एरियाज में वॉइस कॉल्स के लिए 2G जो है मुख्यतः जो है काम में आ रहा है। 2G के बाद जो अगली जनरेशन आई वो थी 3G जनरेशन। अब 3G में देखो क्या हुआ, 3G में एक तो पहले हमने देखा कि वॉइस जो थी 2G में वॉइस के साथ क्या आ गया था, SMS आ गया था, MMS आ गया था और इंटरनेट चल गया था। अब लेकिन यहां पे क्या हुआ, 3G, 3G में स्टार्ट हो गया वीडियो कॉल। तो 3G मोबाइल जो स्टार्ट हुआ, इस 3G मोबाइल ने बाकी सारी फैसिलिटीज को अच्छा किया, डाटा की स्पीड को अच्छा किया, लेकिन इसने वीडियो कॉल भी स्टार्ट कर दिया। आपने बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट स्टार्टिंग में देखे होंगे, पुराने समय में जो लोग हैं, वीडियो कॉलिंग स्टार्ट हुई, बहुत उसका एडवर्टाइजमेंट हुआ। वीडियो कॉल आज के समय पर बहुत ईजी हो गई है, लेकिन जिस समय 3G स्टार्ट हुआ था उस समय पर वीडियो कॉल जो थी उसमें भी काफी डाटा खर्च होता था, प्लस जो है चार्जेस भी वहां पर लगते थे। तो 3G जो स्टार्ट हुआ है सबसे पहले जापान में स्टार्ट हुआ है 2001 में। इंडिया में जो 3G आया है वो आया है 2008 में। तो 2008 में इंडिया में 3G आया, काफी बाद में 2008 के लास्ट में। Edge टेक्नोलॉजी 3G की होती है, हमको हल्का सा याद रखना है, Edge टेक्नोलॉजी है। स्पीड देखो 384 kbps से 2 Mbps की स्पीड, हालांकि ये थ्योरेटिकल स्पीड है, जैसे 2 Mbps की स्पीड जो है अब ये जनरली हमारे 4G में भी हमको नहीं मिलती है, जनरली दिन के टाइम पर तो कभी भी नहीं मिलती है। तो ये 3G की स्पीड है जो थ्योरेटिकल होती है, सैद्धांतिक रूप से जो स्पीड है, प्रैक्टिकल में ऐसा हमको नहीं मिल पाती है स्पीड, क्योंकि हमारे यहाँ क्या होता है, मान लो कनेक्शन की कैपेसिटी मान लिया कि किसी एरिया में 1000 लोगों को कनेक्शन देने की कैपेसिटी है, लेकिन कंपनी क्या करेगी वहां पर 5000 10000 लोगों को कनेक्शन दे देगी। उससे क्या अपनी अपनी कैपेसिटी को इंक्रीज नहीं करेंगे, होगा क्या, जो जो टावर है या जो सर्वर है उनके ऊपर लोड बढ़ जाता है। तो 3G में क्या हुआ है, यहाँ पर वीडियो कॉल स्टार्ट हुई है, डाटा की स्पीड बढ़ गई है, वीडियो कॉल स्टार्ट हो चुका है। 3G ने देखा है स्मार्ट स्मार्ट जो है फोन्स को देखा है, और 3G के टाइम पर ही स्टार्ट हुए स्मार्टफोन्स और उनमें ऐप्स का रिवॉल्यूशन हुआ एक तरीके से। तो स्मार्टफोन टेक्नोलॉजी डेवलप हुई और स्मार्टफोन जो है एंड्रॉइड ने बनाए सबसे पहले, एंड्रॉइड जो है प्लेटफॉर्म पर बने और तरह तरह के एप्लीकेशंस अब आने लगे। तो ये जो एप्लीकेशन का रिवॉल्यूशन हुआ है, स्मार्टफोन्स का जो रिवॉल्यूशन प्लस एप्लीकेशंस, ये जो ऐप्स बनती हैं, इन सब का स्टार्टिंग जो है ये 3G टेक्नोलॉजी के टाइम पर ही हुआ है। बहुत सारी ऐप्स बनी। देखो 4G ने इन सबको आगे बढ़ाया, 3G में जो ये चीजें स्टार्ट हुई है ऐप्स वाली, 4G ने इनको आगे बढ़ाया है। इंडिया में MTNL ने स्टार्ट किया जो है 3G को दिसंबर 2008 में। 3G का जो हमारा बैंड है वो है 21 मेगाहर्ट्ज। 3G हमारा 2100 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर काम करता है। हालांकि 4G जब स्टार्ट हुआ है तो 3G की यूटिलिटी में बहुत ज़्यादा जो है कमी आ गई है और कुछ कंपनियां हैं जिन्होंने अपने जो 3G वाले फंक्शनिंग को बंद कर दिया है, जैसे वो केवल 2G चला रहे हैं और वो 4G को चला रहे हैं। तो 3G की यूटिलिटी कम हो गई क्योंकि 4G अब आ चुका है। तो 4G आने के बाद 3G कम हुआ। हालांकि 3G का अपना रोल है क्योंकि जनरेशन से पीढ़ी दर पीढ़ी जो है विकास हुआ है। इसके बाद वर्तमान में हम जो इंडिया में यूज कर रहे हैं वो 4G टेक्नोलॉजी है और आगे 4G जो है इसके बाद ही और जो दूसरी टेक्नोलॉजी डेवलप होने वाली है वो होगी 5G। लेकिन 4G बंद नहीं होगा क्योंकि 4G की यूटिलिटी रहेगी कि हमारे गांव-गांव तक, दूर-दूर तक जो हमारे को इंटरनेट और जो है टेलीकॉम की जो फैसिलिटी पहुंचानी है उसमें 4G का सहारा जो है गवर्नमेंट को चाहिए, हमारी टेलीकॉम कंपनीज को चाहिए। 4G जो सबसे पहले है स्वीडन में 2009 में इसकी स्टार्टिंग हुई। फोर्थ जनरेशन, चौथी पीढ़ी की जो है मोबाइल टेक्नोलॉजी है कम्युनिकेशन और डाटा ट्रांसफर की। और 4G 4G जो है इसने एक तरीके से जो है ऐप्स में भी रिवोल्यूशन किया, वीडियो की जो स्ट्रीमिंग होती है उसमें रिवोल्यूशन किया, जो हाई क्वालिटी के वीडियो जो है हम देख पाते हैं यूट्यूब पर और बाकी जो हम वीडियो के हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं। इसके अलावा जो है गेमिंग में भी इसने बहुत ज़्यादा चेंज किया, क्योंकि गेमिंग में भी बहुत ज़्यादा डाटा कंज्यूम होता है, हाई स्पीड डाटा की जरूरत होती है। तो 4G जो है 2009 में स्टार्ट हुआ स्वीडन में, और इंडिया में 2012 में जो है कोलकाता में 4G स्टार्ट हुआ। और सबसे पहले जो कंपनी थी वो थी एयरटेल। क्योंकि प्राइवेट कंपनीज हैं ये अपना इन्वेस्टमेंट कर, करती हैं लगातार नई से नई टेक्नोलॉजी में। 4G में जो स्पीड है थियोरेटिकली हमको 100 Mbps तक की स्पीड मिलती है। देखो 100 Mbps जो ये है ये थ्योरेटिकल स्पीड है, हमको मोबाइल डिवाइस में जनरली ऐसी स्पीड बिल्कुल भी नहीं मिलती है। कारण उसका वही है क्योंकि हमारे यहाँ पर कंपनी जो है अपना इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, जितने टावर उनको लगाने चाहिए, उनकी कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए, वो तो नहीं करती है, लेकिन कनेक्शन वो बहुत ज़्यादा जो है देने लगती हैं। तो थ्योरेटिकल 4G की स्पीड कितनी होनी चाहिए, 100 Mbps। Very high data transfer technology, क्योंकि 4G की खास बात यही हुई कि जो डाटा ट्रांसफर है उसकी रेट जो है बहुत ज़्यादा हो गई, बैंडविड्थ भी ज़्यादा थी, ज़्यादा ज़्यादा डाटा जो है बहुत तेज़ी से क्या हो सकता है ट्रांसफर, चाहे वो हम वीडियो डाउनलोड करें या कोई डाटा डाउनलोड करें या फिर अपलोड करें, दोनों में ही हमको अच्छी स्पीड मिलने लगी। हाई डेफिनेशन वीडियो स्ट्रीमिंग, जो वीडियो स्ट्रीमिंग होता है, वीडियो चलते हैं, आप देखते हो टीवी की तरह, जो आप देखते हो इंटरनेट प्रोटोकॉल टीवी, हमारे मोबाइल के ऊपर जो टीवी चैनल्स भी चलते हैं तो वो सब जो है पॉसिबल हो पाया 4G आने के बाद से, क्योंकि 4G आया तो उसकी वजह से जो डाटा का ट्रांसफर है, डाटा काफ़ी तेज़ी से उस पर जो है ये वीडियो स्ट्रीम हो सकते हैं। गेम स्ट्रीमिंग जो होती है, आप देखते हो डिफरेंट चैनल्स पर गेम स्ट्रीम होते हैं, यूट्यूब पर भी बहुत सारे गेम चैनल्स हैं, तो ये सब के लिए भी जो है ऐप्स भी बहुत ज़्यादा हैवी होती है गेम वाली, तो 4G की मदद से ही हो पाया। 4G जो हमारे इंडिया में यूज हो रहा है वो 2300 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर यूज होता है। 2300 मेगाहर्ट्ज, जैसे मैंने बताया रेडियो में डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज होती है, ऐसे ही मोबाइल की भी फ्रीक्वेंसी है। तो 4G टेक्नोलॉजी में लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन यूज होता है। ये LTE क्या है? देखो ये LTE एक नाम है, इसको बोलते हैं radio access technology. Radio access technology कि कौन सी टेक्निक से ये जो रेडियो वेव्स होती हैं जो मोबाइल कम्युनिकेशन में यूज होती हैं, डाटा ट्रांसफर के लिए यूज होती हैं, तो वो जो टेक्नोलॉजी है वो है LTE, long term evolution. तो इसीलिए जो हमारा 4G जो फोन है उसमें जब हम डाटा यूज करते हैं तो वहां पर ऊपर हमको LTE लिखा हुआ भी हमको मिलता है, लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन। और इस 4G के साथ एक खास बात और हुई, वॉइस ओवर LTE। देखो 3G जब यूज होता था 3G में जो हमारी Voice call होती थी वो इंटरनेट से नहीं चलती थी। Voice call जैसे हमारा 2G phone voice call करता है वैसे ही 3G phone में भी Voice call होता था, लेकिन 4G में Voice call जो है वो इंटरनेट की हेल्प से होने लगी। तो voice over long term evolution, तो वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो इंटरनेट की हेल्प से ही Voice call जब हो पाती है उसको हम कहते हैं वोल्ट। और ये जो VoLTE long term evolution हमको बताता है कि ये जो हमारी 4G जो टेक्नोलॉजी है ये हम LTE जो हमारा रेडियो एक्सेस टेक्नोलॉजी है उस पर है। जैसे जब 5G आएगा, 5G में स्टार्टिंग के जो 5G हैं वो LTE को ही यूज करने वाले हैं, उसी को ही थोड़ा सा आगे और डेवलप करेंगे। मतलब कि 4G के जो प्लेटफॉर्म है, 4G के प्लेटफॉर्म को ही यूज करके 5G development होगा। पहले जो 5G हमारा यूज हो, अभी डेवलप हो रहा है जो फिलहाल एयरटेल वाला, तो वहां पर बाद में जो है ऐसा लिखा आएगा NR। जैसे हमारे 4G phone में LTE लिखा आता है, ऐसे 5G phone में लिखा आएगा NR। NR का मीनिंग होता है न्यू रेडियो। तो 5G वाले जो है वो अपनी टेक्नोलॉजी जो यूज करेंगे, उनकी जो रेडियो एक्सेस टेक्नोलॉजी है उसे न्यू रेडियो बोला गया है। तो वहां पर जब हम इंटरनेट चलाएंगे तो वहां पर लिखा रहेगा 5GNR। तो ये हम बात कर रहे थे 4G की कि 4G इंडिया में कब आया है, विश्व के लेवल पर कब आया है, क्या फायदे हुए 4G के। अब जब 5G आएगा तो ये 4G की जितनी भी जो खासियतें हैं इन सब में ही इंप्रूवमेंट होने वाला है। 5G जो मोबाइल टेक्नोलॉजी है इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर सिर्फ इंट्रोडक्शन ये है, 5G जो है सबसे पहले जो है 5G को स्टार्ट आखिर करवाया किसने? देखो एक संस्था है GPP, 3GPP, third generation partnership project. विश्व की जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो मोबाइल टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट करती है, ये नेटवर्क का डेवलपमेंट करवाती हैं, उन्होंने अपना एक संगठन बनाया है, उसका नाम दिया है 3GPP और ये बनाया 1998 में। इसका हेडक्वार्टर है फ्रांस में। बड़ी बड़ी कंपनियां इसमें है, एरिक्सन है, सोनी है, सैमसंग है, जो बड़ी बड़ी कंपनियां इसमें शामिल है। ये जो 3GPP है, इस 3GPP ने ही पांचवी जनरेशन का मोबाइल का डेवलपमेंट भी करवाया। बाकी भी इसकी देखरेख में हुए, तो फिफ्थ जनरेशन भी इसकी देखरेख में हुआ है। इन्होंने ही बहुत सारे स्टैंडर्ड डिसाइड किए कि आखिर में 5G मोबाइल हम किसको कहेंगे, क्या उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट होंगी, डाटा की क्या रिक्वायरमेंट होगी, अदर क्या रिक्वायरमेंट्स उसकी होंगी कि हम उसको 5G मोबाइल कह सके। तो सबका सब डिसाइड किया 3GPP के through, third generation third generation partnership project के थ्रू। और वर्ल्ड में जो सबसे पहला जो 5G जो कमर्शियली लॉन्च हुआ लोगों के लिए, वो लॉन्च किया है साउथ कोरिया की जो SK टेलीकॉम जो है वहां पर उन्होंने अप्रैल 2019 में। इसके साथ ही फिर अमेरिका में भी लॉन्च हुआ, चाइना में भी लॉन्च हो गया कुछ समय बाद, यूरोपियन जो यूनियन है उसके बहुत सारे देशों में लॉन्च हो गया। तो आज वर्ल्ड में बहुत सारे देशों में 5G यूज हो रहा है। हमारे इंडिया में जो 2021 है इसमें निश्चित रूप से लॉन्च हो जाएगा 5G।
एयरटेल कंपनी तो ऐसा कह रही है कि यदि गवर्नमेंट परमिशन दे दे तो वो एक दो महीने के अंदर, मतलब मार्च अप्रैल से पहले ही वो है अपना जो है 5G को वो लोगों को अवेलेबल करा देंगे। और एयरटेल वाला जो 5G अभी आएगा उसमें खास बात ये भी है कि अभी जो 5G है उसमें हमको मोबाइल हैंड जो हमारा हैंडसेट है उसको चेंज करने की जरूरत भी नहीं है, वो 4G के प्लेटफॉर्म को ही डेवलप करके स्पीड बढ़ा रहे बढ़ा रहे हैं नेटवर्क की, तो उसमें हमारा नेटवर्क और तेज हो जाएगा। बस कुछ जो है सॉफ्टवेयर अपडेट करने होंगे हमको हमारे मोबाइल के, जो कि हम रेगुलरली हमारे सॉफ्टवेयर अपडेट होते भी रहते हैं। इस तरीके से ही जो है हमको 5G मिल जाएगा। हालांकि जब और फुल फ्लैश 5G development जब होगा तो उस समय पर तो हमको न्यू हैंडसेट जो है खरीदना ही होगा 5G का। तो 5G mobile technology के बारे में डिटेल में हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।